हलो एरिवन मैं हूँ सुभास एसास और आप देख रहे हैं कारुआ छोटे सहरों में बड़े सपने देखने की जिद और उन्हें पूरा करने की लगन ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि कोई समुंदर को तेर के पार करने के सफर पे निकल पड़ा हो जैसे कि कोई पहाड से इस उमीद पे कूद गया हो कि साइद वो बच जाएगा जैसे कि कोई एक दुनिया को छोड़ कर दूसरी दुनिया में जाने की बात कर रहा हो खेर मुश्किल है लेकिन नामुम्किन नहीं है हमारे साथ एक ऐसी सक्षियत मुझूद है जो इसी जिद जुनून और जजबे के साथ आगे बढ़ रही है और अब उनकी केरदार से काम्याबी की खुस्बू भी आने लगी है पेसे से एक सिंगर है और नाम है पुस्पेंदर सर्मा सर बहुत-बहुत स्वागत है आप तेंक्यू तेंक्यू और जो आपकी ओडियंस देख रही है उनको भी बहुत थैंक्यू सो मच और सुभार जी आपको भी बहुत थैंक्यू सो मच की आपने मुझे इस काविल समझा कि आपने जो सेरो सारिया अब भी पेस की है ओडियंस के सामने इनके काविल मुझे उस सक्षियत में गीना है यही मेरे लिए बड़ी बात है सब मेरा पहला सवाल यही रहने वाला है कि हम उस परिसर में रह रहे हैं जहां पर सिंगर बनने की खाहिस रखना दूर इस तरीकी की सोच भी लोगों को हजम नहीं होती है तो इस तरीके के माहौल में आपके अंदर सिंगर बनने का सपना कैसे पैदा हो जिसके कें पीछे दो फेक्ट है hardest तो यह कि जो चीजे स्टार्ट की थी उनको इक सिस्टम के के सात में स्टार्ट किया था ऐसा है निया कि एकदम से कोयचीज बी ना सोचे संजे तरथ कर दे già कल लोके लिकिन जाके उस डिसिजन पर मैं कायम हुआ कि अब मुझे इसी लाइन में जाना है वरना मैं डायरेक्ट उस चीज को अप्रोच नहीं कर पाया कि हां मुझे बीना सोचे समझे वो इस डिसिजन ले लिया उस चीज का उतना रिस्पोंस मिलता गया तभी मैंने इस चीज को चीज नहीं थी यह जो मेरा जो सफर था वो स्कूल से स्टाट होगे था इसकूल में मैं बढ़ता था तो वहां भी प्रेयर करवाता था और उसके बाद में फिर जो सेकेंड स्टेज थी वह थी कोलेज की वहां भी मैं लाइव सिंगिं करता था और कॉम्पेटिशन में पार तो उसमें अच्छा रिस्पॉंस था वही मेरी पहली सीडी भी थी जिसके बाद से मेरा इस इस लाइन में जाने का मेरा होसला भी बड़ा था और घरवाले उसीज गया रेडी इस लिए थे कि बच्पन से स्कूल में प्रेयर कर रहता था तो उनको यह तो पता था हालांकि जुदो इससरो आपके लिए आपके लिए छून इश्पॉर्न कौरों था अन्सान कम से कम साथ उड़ाने इए आप जो एडिए जो आपके जो अडिये जुदेंगी और आपके चौरेंश देखने वाले सब्सक्राइब करते हैं, वागी जो मेरे ओडियन्स और मेरे सपोर्टिव है, उन सब को अल्रेटी पता है कि मेरे मा, मेरे ममी, उन ही की विरस है, मैं कह सकता हूँ कि एक टाइम पर साइब कोई भी एकदम खास से खास अच्छे से अच्छा इंसान वह भी जैसे आपने बोला कि अग्याश्ट हो सकता है, लेकिन वह नहीं हुए, और उन ही की ओठाक करता है, अभी भी मुझे यही लाइन आज रिकोर्ड हो और लोगों तक पहुंचे, आपका पहला गाना किस तरीके से रिकोर्ड हुआ, कितना वक्त आपको इंतजार करना पड़ा और लोगों का उस पे रिस्पोंस कैसा है, जी फास्ट टाइम मैंने इमेजन किया था जब मैं कोलेज में था, मुझे नहीं पता कि मैंने वही बात है ना कि जब आपन चोटी चीज सोचते हैं तो वह भी एपने लिए एक टाइम के लिए बहुत बढ़ी होती है, जी कोलेज में जब सेकेंड यर में था तो मैं दोस्त के साथ बेटा था और उस टाइम मैं बोला ता कि एक पार यह सपना है कि लाइव संग यूटूब चैनल बनाया फिस उस पे लाइव वीडियो डाले उस लाइव वीडियो के रिस्पोंस को देखने के बाद में ही मनत के जो स्पॉंसर थे जो प्रडूशर थे उनका मेरे पास कोल आया था फिर मेरा यह संग रिकोर्ड हुआ था विका निर में और के लिए जी सर आपके अभी तक पांच गारे रिकोर्ड हुए यह सफर कैसा रहा किस तरी किसे चीजिया आगे बढ़ी है और आपकी नजर में आपकी बेस्ट परफॉर्मेंस कौन सी रही जी मैंने गी ट्राइब कि जो फर्स्ट सोंग था उससे अच्छा सेकंड हो उससे भ अच्छी छोरा है उस पे अच्छा इस पोन्स आये था और मननत और हम सफर घटा पर मेरा मननत से हिज जयदा व्यूज आये जो स्टार्टिंग में जो पीड़ था कि एक डिन में उस पे एतने व्यूज आयते लेग उस तरी भी जाता था खता तीसरा सून आये था मेरा उस यवी आपका एक और एल्बम स्वोंग रिलीज होरा है जी उसके बारे में हमारी ओडियंस को बताएं कब रिलीज हो रहा है किस तरीके का गाना और अगर आप आनाम पता ना जाहें तो जी जी सबसे पहले में आपको बताना जाता हूँ कि जैसे अपने जो आपका लास्ट कुछन था मैं अगर उसी में कुछ एड़ कर दू इस सोंग में तो यह चीज है कि कि यह सबसे स्पेसल होने वाला है रीजन ही है कि एक चीज वह होती है जो आपकी कंट्यूनियो चल रही होती है एक चीज होती है कर दो कि और मेरे जानिया से करें ही था की हूख लाइन है तो और यह सोंग अभी बहुत जल्दी डेलीज चानल ही था हिंदी सूंग प्रयु न्यूप्र न्यूक्रीशन है कि ना थी तक अभी तक मैंने जो 500 सोंग किये कि गिरने के इंचाफ बहुत लोग कर रहे हैं कि अब फिनिश्ट होगे क्यों कि लोग डाउन लगने की बज़े से और इस हिसाब से क्योंकि और फिर ये सौंग अच्छे लेवल के सौंग कर रहा था तो मैं सुझा की कुछ अच्छी चीजीज करूं बले सुझा टाइम लगा मेरे लिए मन्नत से भी ज्यादा डिफिकल्ट है अच्छा आग अब तकर आए डेट बस दस ताइक के आसपास इस सौंग को हम रिलीज करने वाले हैं आपको लवेरिया म्यूसिक पर ही आएगा सब बहुत से लोग हैं जिनका सपना है कि वो सिंगर बने और बहुत से लोग कैसे भी हैं जो इस इंडेस्ट्री में कदम रख चुके हैं लेकिन कोई खास सफलता उनको नहीं मिल पा रही है कोई कार्ण से तो मेरे दो सवाल है पहला बीगिनर्स के लिए है कि सुरुआत कैसे की जाए और दूसरा जो लोग थोड़े टाइम से महनत कर रहे हैं वो अपन करना बहुत डिफिकल्ट चीज होगी लेकिन आप आज के टाइम में ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है सोचल मेडिया प्लेटफॉर्म है हां मैं यह मानता हूं कि वहां आपको सो में से सो लोग सही जज़ करने वाले नहीं बिलेंगे कुछ लोग आपकी जुटी तारिफ लेकिन मैं कहता हूं कि खुद सबसे पहले खुद जज़ कर ले कि इस लाइन में मैं क्या मैं पर्फेक्ट हूं सबसे बड़ी चीज है कि टीन एज निकलने के बाद में 17-18 सान निकलने के बाद में जब सबसे क्रूशल एज आती है अपनी जहां अपने को करियर पे सब ज़ होती है यह बहुत रिस्की है इसमें अपन दोनों करियर अपने अपना सोख जुनून और साथ में अपनी अर्निंग सोर्सेज उनको भी बनाना बहुत जरूरी होता है तो बिगनर्स के लिए तो यह चीज़े अपने आपको ज़ल्दी कर लें कि हाँ और आपको लगे कि इस सब्सक्राइम आचुका है अब आपको वह नहीं कि पर्टिकुलर आपको रियालिटी शोर में ही आपको जाओं कि तभी आपको मुका मिलेगा बाप आप कोई भी इंसान अपना एक छोटा सा क्लिप भी अगर उसकी वायरल हो जाती है अगर उसमें सही टेलेंट है तो सच मे दुनिया उसको वायरल भी करती है उसको चांस भी मिलता है तो फ्रीलेंसर के टाइम में और भी जदा टफ है लेकिन वहीं चीज है कि आप अपना प्लेटफर्म खुद त्यार करने के ट्राइब करो ना कि दूसरे पर डिपेंटर हो तो सायद मेरे साब से जल्दी अपने आप में इंप्रूव करना और कंटिनुटी रखनी ठीक है अब आप वो चीज कैसे किसी पर ट्राइब करके करते हो लेकिन करनी बहुत जोरी है उनके पर नाकून के बराबर भी नहीं लता जी आज भी डेली रियाज करती है अगर अचीवमेंट्स और उस चीज को ल इस तरीके का कैरियर स्टार्ट करते हैं तो सबसे बड़ा इस्यू हमारे साथ यह होता है कि हम फाइनेंशियली स्ट्रॉंग नहीं होते हैं और 99% चांस में घरवाले स्पोर्ट करते हैं तो इस तीति में इस तीति से कैसे निप्टा जाए और क्या आपको यह सीजें फेस कर कर रहा हूं वह एस प्रोफेशन प्लस बिजनेस क्योंकि अभी वह एक ऐसे स्टेज आ चुकि है जहां मुझे इन्वेस्ट भी करना पड़ रहा है और उसी इन्वेस्ट से मैं वहां से प्रोफिट भी लेकर आ रहा हूं ताकि मैं उसको और इन्वेस्ट कर से मुझा मैं आपको घर से बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा और आपको मोरल हो डाउन कभी नहीं हो पाएगा कि आपकी जो रूटीन लाइफ है बहुत ही चल रही है बिल्कुल इसमें कोई फैमिली में ज्यादा इस्यों है क्योंकि यह मैंने जो आपको स्टार्टिंग यह जी है कि इस है ज सुखर्ञों रिकौर्ड होता है अपको अपना अप्लोड करते हैreiben उसका जो रिक्शन आता है वह आप उनकी जो मज़ें मोजा है उनका जट्लियüst एक्ट है वह आपका यहाली यही जानदा किई कि सब्सक्राइभ यह डेंके होती है जो रिसपोंस अतनिका मज़ा मेरी खुद की वोईस पर अपना बिलियू रखता हूं और जो मेरी खुद की वोईस है वो सुनके कर किसी को मज़ा आ रहा है तो मैं तो लाइव सिंग पे बिल्कुल फोकस करता हूं कि और इस चीज का सौक स्कुल टाइम से फिर कोलेज में वैसा ही है और अभी भी ऐसा है कि क कुछ इसके मज़े के बराबर कुछ भी नहीं है कुछ आई लव यू पुछ पे अंदर की भी आप चैना रही है ऐसा चलता रहता है मतलब यह है इस टैक हो बस उन ओर्डियंस का प्यार है बसो आप सोसल मेडिया पे बहुत ज्यादा एक्टिव नहीं रहते हैं लेकिन वरत कि इसके पिछे वैसे कोई लोजिकली बात नहीं है लेकिन मेरा यह कि जैसे यूटूब के पहले मैं भी फेस्वूप पे काफी एक्टिव रहता था इंस्टाग्राम पे और सोचा भी था कि इन पे क्लिपी बनागे डालूंगा इससे पहले मैंने आपको बताना चाहूंगा मैं स्टार्मे कर एक कर गात है मैंने उस पका temps टारी न था Crunch Сडहट में और तब प्रत था यह वोट चलती थी कि live ranking चलती है live गाने को मैं बहुत गाता था उस पे बहुत गाता था और अभी भी उस टाइम के चु फॉल्वर्स पड़े मेरे पास वही पड़े हैं लेकिन अभी भी नए बिगिनर्स के लिए उतने फॉल्वर्स करना भी बड़ी बात है लेकिन उस टाइम होट live ranking म अभी तो वह बहुत वैसे हो गया क्योंकि अभी उसमें पार्टनर्स इप अगेरे सारी चीज़े आगे तो मैं उस पे बहुत करता है तो सोचल मीडिया मतला है और वहां की जो क्लिप थी वहां डाता था जब से ऐसे प्रोफेशन चूज कर लिया इसको तो अब खाली उन्ह क्योंके दोग जानना चाहते हैं जो सेरीत कौन है जब मुझे उसी जॉन के सौंग मुझे भी पसंद है सेकेंड चीज यह होती है कि अपन जिस एज में इस फिल्ड में गुषते हैं उस एज में जो स्टार चल रहा होता है वो अभियसली उसी के सौंग जादा सुन पाते हैं तो जब मैं कोलेज टाइम में था तब यह अपने करियर के टॉप पे थे और उस टाइम इन्हीं से इंस्पाइड थे और फिर सबसे बड़ा रिजन जो मैं पहला रिजन बताया इनका जो वोकल टोन जो जोन है वही में को पसंद है पार को क्याताता है तो मेरे लिए नुन सरी आति के फोटो तो जोकिस झालीग अ करवाश्याम लिए जब आप लोगों के बीज़ आते हैं, तो आपके fans का क्या रिएक सन्य था, क्या प्यार रोग जी वही तो सबसे बड़ी चीज है, जो अभी तक इस चीज से जोड़े रखती है, डेर साल तक कोई song नहीं आया, उसके बावज़ुद भी, जैसे आपने भी में को first time यही चीज बाई आप next song को आने वाले हैं, तो वह चीज बहुत अच्छी लगती है कि यार अभी भी लोग, अभी भी ऐसे प्यार करने वाले लोग हैं, जो जिनको अभी भी पता है कि इसका song आने वाले है, या इसका song आएगा, जिनको सच में मेरा song का वेट है, बले क्या पता, उनके according करियरी spoiler हो गया, बुरा नहीं आने वाला हो लेकिन अभी उनको मेरे song का वेट है, सच में उन लोगों के प्यार का मुकाबला नहीं हो सकता है, उनहीं की वज़े से एक singer, एक star, एक इनसान कुछ भी बनता है, कुछ भी करता है, उन लोगों के प्यार के भी नहीं कुछ भी न मिलता हूं, और होता हूं, उसके बाद से मेरे पास मेरे सोचल मेडिया पर उनक से जुड़ा होता है, तो कहीं मेरे वो चीज नहीं किसी का reply नहीं देना, कुछ करना नहीं, बहुत अच्छे से जुड़ा रहता हूं, तभी उन लोगों को भी आज मेरे जैसे थोड़ा टाइ लाइव तो फोटो वगरे लेना, ओटोग्राफ वगर लेना ऐसा हो चुका है, पर पोज का भी तक नहीं हो लेकिन जो सबसे सोचल मेडिया पर काफी हो चुका है, उससे बहुत यूजटूर, उससे से यूजटूर, सटारमेकर के टाइम से, उससे बहुत बहुत लड़के जो भी है उसे साब से तर आपकी निसा में से अभी फिलाल सगाई हुई है और कोई लव और लव का कंसर्ण था तो हमें भी थोड़ा आगे फिलें लाइप में लड़कियों का कैसा क्या है तो इसका सबसे बड़ा एक्जामपल यह है कि उसने अमनत सोंग आया था मेरा 2018 नवंबर में और हमारी बात है जब टीजर आचुका था 10 नवंबर को मेरा सोंग रिलीज आ था 14 नवंबर की बात है जब उनका पहली बार मैसेज आया था और सच बत सब्सक्राइब करते हैं और मेरा जुलाइब सोगा था उस पर उनकी फैमिली आई मेरी फैमिली वहां थी तो ऐसे हुआ और फिर वो सिक्रेटली में को गिफ्ट वगारे करते थे और वो चीजे में सोचल मीडिया पर डालता भी था कि यह किसने भेजा है मैं को ऐसे बाइप पोस्ट उनकी जिफ्ट आते थे और नाम नहीं होता था वो चीज मेना सोचल मीडिया पर डाली भी थी और उनसे क्यूशन भी पुछा था कि भी कौन आप बताओ मैं को अभी तक उस चीज का मैं को नहीं पता था देन लास्ट में जाके मैं को चीज पता चली पता कहने था जी फिर उन्हों ने जब वह चीज है दोनों ने एक दूसरे को वह चीज एकसेप्ट कर ली तो दो से टीन साल का यह पीरिड़ था और उसके बाद में फिर जब सही टाइम आया फिर उनका भी करियर था वह भी था फिर उनकी जौब लगी बैंक में उसके बाद में फिर इस ने जिसके लिए सब्सक्राइब वो कहता है कि मेरा हीरो तो यह है मुझा और वह चीज थी ज़िए पहुत इंप्रेसिव था और फिर वह बात नहीं होती कि उस-प्रूब और फिर मेरे उनके साथ में बहेविर और आपस में बोंड़ीं और फिर मेरे को भी वह चीज बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा है क्योंकि उनके आने जो मेरा फर्स सोंग आया था तब से वो मेरे टच में उसके बाद में अपस एंड डाउन में हमेशा मेरे साथ रही है वो अभी भी है और उनके लिए उन्होंने जिस चीज को देखके सबसे पहले पसंद किया था वो कैसे सबस्चेंगे ये चीजी वो थोड़दे है कि कि वो चीज तो वो पत्षे लिए उस चीज आउने पसंद किया था तो श्च में वो बहुत सपोर्ट करते हैं मैं सोच रासजने हो जाएं जो आजक्व ले लीक्स हैं उनमें बहुत से बैड़ वर्ट कर अगएं सब्सक्राइब इसमें अच्छा है जैसे लड़कियों के लिए जैसे कुछ विकाम तो ऐसे तंदूरी मुर्गी इस तरीके से तो इस पे आपका उपीनियन क्या है जी वही चीज है कि विल्गरटी चल रही है लोगों को चीज आले कि पसंद भी नहीं आती और मैं यह मानता ज़्यादा बस वह चीज है लेकिन एक अच्छा इंसान और एक अच्छी परशनलिटी आप उससे नहीं बना सकते मेरे साब से आप अगर यह साइं कि उससाब करियर कभी बना लें मुझे नहीं लगता कि बहुत लंबे टाइम तक ऐसे चीज़ें सलते हैं देखते हैं इसे क जूज करने को अच्छी चीज है मेरा लाइस्ट क्यूशन यह था कि आपका आपके सेंगिंग केरियर को लेके क्या सपना है आप अपनी ओडियंस तक क्या डिलिवर करना साथ हैं आपको ऐसे लगता हो कि कम से कम मैं इतना करता हूं तो ज़्यादा कुछ ना बोलने के से और बैर कर पांऊ घर चीज और करना मेरा सबसे जा इस तीक ही जो तीरे को क सकताई हुब ऑप जो नहीं से पर काम करने कि अचाम लोग चीजा कि एक सा मिस तार्ट पर को शुच्ट्र यह चुन एगी अगर कोई संग के भी संग रांगी बहुकुत जो बहुत बहुत वह आपका कीमती सकती हो संदेश के क्लिए कि लिए लोगी अब सकता हैं पर यह संदेश वह वाज नियुक्त सकं समय से को मेरे और मेरे ओडियंस को आपका इंट्रेक्शन होगा लेकिन मैं यह कह रहा हूं कि मेरे ओडियंस में यह की चीज बोलना चाहूंगी अब जो अपकमिंग जो न्यू सोंग है वह बहुत जल्दी रिलीज होने वाला है लोवीरिया मुजिक पे और यह मान के चलिए कि जो प पसंद आने वाला है क्योंकि पहले जो मैनत की उससे जादा मैनत इस सोंग पर की है हम लोगों ने और यह भी चीज बताना चाहता हूं कि अब यह पीरिड डाउन हो चुका है अब इसके बाद में अब सब अपकमिंग तीन-चार प्रोजेक्ट है जिन पर हम काम स्टार्ट क मिलेंगे और एक से बढ़के एक प्रोजेट मिलेंगे